Happy women's day. आज है Women's Day, तो यार आज मीठा ना बने ऐसा कैसे हो सकता है। चलो कुछ बहुत ही मीठा सा बनाते हैं, बढ़िया सा बनाते हैं। लेकिन उससे पहले ना आप मुझे कमेंट में बताओ कि आपका फेवरेट फ्लेवर कौन सा है cake का। अगर मैं अपनी बात करूँ तो यार मेरे तो बदलते रहते हैं, कभी कुछ पसंद है तो कभी कुछ पसंद है। cake में लगता है यार cake होना चाहिए बस, कोई भी हो चलेगा। <laughs> तो यहाँ मैंने ना oddy का Ecobake लिया है और उसको ना इस शेप में काट करना अंदर रख लिया है। सबसे इम्पॉर्टेंट काम पहला यही करना है cake बनाने में। फिर आपको लेना है एक कप दही, वन फोर्थ कप ऑयल और एक कप चीनी और थोड़ा सा यहाँ मैं इमल्शन ले रही हूँ। इमल्शन में कलर और एसेंस दोनों पड़ा होता है, तो ये पाइनएप्पल एसेंस समझ के डाल सकते हैं, मतलब अलग से कलर डालने की ज़रूरत पड़ेगी नहीं इसमें। सारी चीज़ें जैसे ही अच्छे से मिल जाए ना, उसके बाद आपको क्या करना है ना, इसमें डाल देना है वन फोर्थ टी स्पून के बराबर बेकिंग सोडा। फिर आपको लेनी है एक छन्नी और उसमें डालना है वन एंड हाफ कप मैदा, वन टीस्पून बेकिंग पाउडर और थोड़ा सा चुटकी भर सॉल्ट और सब चीज़ों को अच्छे से मिला लेना है। और ये जो फाइनल चीज़ बन के तैयार हुई है ना, इसको भी मिला लेना है। अब ये मिलते वक्त आपको लगेगा कि ये डो बन रहा है कि बैटर बन रहा है, समझ नहीं आएगा। तो आपको यहाँ पे टू थर्ड कप जो है ना वो मिल्क डालना है। बहुत ही बारी बारी से मिल्क डालना है, अदरवाइज़ बहुत ज़्यादा हो गया तो फिर बस आपको अलग चीज़ें फिर से बढ़ानी पड़ेंगी अपनी। <laughs> तो यहाँ पे मैंने बारी बारी से मिल्क डालकर जो उसकी कंसिस्टेंसी है वो कुछ पोरिंग टाइप की बन जाएगी। और जब ऐसी कंसिस्टेंसी आ जाए, बस आपको ये डब्बे में जो आपने लगा के रखा था पहले से वो उसमें डाल देना है और इसे बेक करना है 180 डिग्री पे कम से कम 30 मिनट पे। और बस ये देखो कितना मस्त बन के तैयार है। इसको मैं ऊपर की जो लेयर है वो हटा देती हूँ और आपको दिखाती हूँ यार इसका स्पॉन्ज जो है ना वो काफ़ी अच्छा आया है। टेस्ट तो इतना अच्छा आया है कि मैं क्या ही बताऊँ आपको, मैं बता नहीं सकती। लेकिन हाँ, अब इसको हमें सजाना है क्योंकि जितना अच्छा सजेगा उतना ही अच्छा ये खाने का मन भी करेगा। तो यार ये स्पॉन्ज काफ़ी अच्छा था, तो मैंने यहाँ पे इसके हल्के फुल्के तीन तीन ऐसे करके पीसेस कर लिए हैं। अब यहाँ मैं ले रही हूँ व्हिपिंग क्रीम जो मैंने आराम से बाहर निकाल के रख दी थी पहले, मतलब धूप में नहीं, बाहर सिर्फ फ्रिज के बाहर निकाली थी, फ्रीज़र के बाहर मतलब <laughs> कह सकते हैं। अब उसके बाद मैं यहाँ नीचे बर्फ़ का एक पतीला रख रही हूँ क्योंकि गर्मी अब शुरू हो चुकी है। तो यार ये जो है ना व्हिपिंग क्रीम, ये कहीं ऐसा ना हो कि पिघल जाए पूरी, तो इसलिए मैंने इसको बर्फ़ के ऊपर ही रखा हुआ है और ये काफ़ी अच्छे स्टिफ पीक दे चुकी है। अब शुगर सिरप नाम भी कोई चीज़ बना लेते हैं जिसमें मैंने पानी लिया है और साथ में लिया है थोड़ा सा पाइनएप्पल क्रश। अगर आप ये डालना ना चाहें तो सिर्फ चीनी डाल के भी बना सकते हैं, लेकिन यार मैं पूरा थीम पाइनएप्पल का ही रख रही हूँ। तो यहाँ पे पहले मैंने क्रीम लगाई है जिसमें ये cake जो है ना अपनी जगह से हिले डोले ना और एक जगह पर बैठा रहे और इधर उधर गिर ना जाए। उसके बाद हम बारी बारी से इस पर हम क्रीम लगाते जाएंगे और इसके ऊपर हम डालते जाएंगे पाइनएप्पल क्रश। ऐसे ही हम तीनों लेयर में कर देंगे और हमारा जो ये cake है ना इसकी सजावट होनी चाहिए बढ़िया। आप बताइए कि अगर आप pineapple Cake बनाते हैं तो इसके अंदर पाइनएप्पल डालते हैं कि नहीं? मेरे पास तो पाइनएप्पल था नहीं यार, फल है ना भूल जाओ रख के और फिर वो सड़ने की कगार पे आ जाते हैं, तो इसलिए यार लगता है कि होना ही नहीं चाहिए। <laughs> जब खाओ तब बनाओ। लेकिन अभी ऑल ऑफ अ सडन मुझे ये ख्याल आया, इसलिए यार मेरे पास पाइनएप्पल अभी बिल्कुल नहीं था, बस ये सब नकली सामान रखा था, तो मैंने ये सब इसमें लगा दिया है। और फाइनली मैंने केक को ना एक लाइन्स दे दी है जो, जो कि मुझे बहुत पसंद है। ऐसा लगता है देख कर कि हाँ बड़ा प्रोफेशनल सा केक है। और उसके बाद मैं यहाँ चेरीज़ लगा रही हूँ जो मेरे पास रखी थी लकीली। <laughs> और अब यहाँ पे हमारा केक बन के तैयार है। इसको मैं ना थोड़ी सी बाउंड्री दे देती हूँ नीचे भी, क्योंकि ना उससे नीटनेस लगती है, ऐसा लगता है कि हाँ अच्छा दिख रहा है, मतलब इसको शोभा चार चांद लग जाते हैं इसकी। और अब यहाँ पे मैं आपको कट करके दिखाती हूँ कि वाकई में ये जो केक है ना, ये दिखने में ही नहीं, ये खाने में भी बहुत बहुत अच्छा है, बहुत टेस्टी है बोला जाए तो। तो यहाँ पे देखो इतना मस्त केक बन के तैयार है। तो आप भी ऐसा केक बनाओ यार और मज़े से खाओ। मैं तो चली खाने।